हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Chopra NEET information और मैं हूं Harsahay Chopra. दोस्तों, काफ़ी सारे स्टूडेंट के कमेंट्स इस प्रकार से आ रहे हैं कि हमने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, क्या अभी हम नीट की preparation करके Government College ले सकते हैं? तो मेरा यहाँ पर रिप्लाई रहेगा नहीं, क्योंकि नीट की एग्जाम की मात्र दो महीने शेष हैं और इन दो महीने में नीट का इतना बड़ा Syllabus आप कवर नहीं कर सकते। हाँ, इतना ज़रूर है कि जिन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है वो स्टूडेंट इन दो महीने में पढ़कर 300-400 का स्कोर ज़रूर कर सकते हैं, वो भी काफ़ी मेहनत करने के बाद। और उनको पूरा Syllabus न पढ़कर मेन मेन टॉपिक्स पढ़ने होंगे जिनमें ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं और वो टॉपिक इजी भी होते हैं। ऐसे स्टूडेंट इंडिया में 15-20 लाख पर ईयर के पैकेज पर Private Medical College से एमबीबीएस कर सकते हैं और नीट क्वालिफाई करके एब्रोड भी जा सकते हैं। लेकिन इन दो महीने में मेहनत काफ़ी करनी होगी ताकि कम पैकेज पर अच्छी Private Medical College मिल सके। ये तो बात थी उन स्टूडेंट की जिन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है और अभी पढ़ना स्टार्ट करेंगे। अभी हम उन स्टूडेंट की बात करेंगे जिनका एक बार Syllabus March अंत तक Complete हो जाएगा, तो ऐसे स्टूडेंट April महीने में Revision करके आसानी से Government Medical College में Admission पा सकते हैं। टॉप Government Medical College में Admission के लिए इन दो महीने में उनको खूब मेहनत करनी होगी। अभी उन स्टूडेंट के लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी रहेगी जिनका Syllabus फरवरी एंड तक Complete हो जाएगा और March व April के महीने में उनको दोबारा से Syllabus Revision का मौका मिल जाएगा। तो ऐसे स्टूडेंट इन दो महीने में अच्छी मेहनत करके 650 प्लस का स्कोर कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैंने तीनों प्रकार के स्टूडेंट के बारे में बता दिया है कि वो कितना स्कोर कर सकते हैं। मैंने जो बताया उससे अच्छा स्कोर भी कर सकते हैं अगर आप इन दो महीने में अच्छी मेहनत करते हैं तो। इन दो महीने में अच्छी मेहनत करके जो मैंने स्कोर प्रेडिक्ट किया है उस स्कोर को क्रॉस भी कर सकते हैं। वो डिपेंड करता है आपकी मेहनत पर। इंसान चाहे तो क्या नहीं कर सकता। दोस्तों, नीट स्टूडेंट की लाइफ में ये दो महीने March और April महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। मैंने ये प्रैक्टिकली देखा है कि नीट स्टूडेंट फरवरी तक स्लो स्टडी करते हैं, मगर इन दो महीने में मेहनत करके वो Selection ले जाते हैं। मैंने ऐसे भी स्टूडेंट देखे हैं जो अभी तक खूब मेहनत करेंगे, लेकिन अभी टेस्ट के रिजल्ट को देखकर, जैसे आपके टेस्ट सीरीज का रिजल्ट आता है उसको देखकर स्टडी छोड़ देते हैं, यही उनका माइनस पॉइंट हो जाता है। टेस्ट सीरीज के Marks को देखकर टेंशन में मत आओ, बल्कि इसमें और बेहतर Marks लाने की कोशिश करो। दोस्तों, मैंने ऐसे स्टूडेंट देखे हैं जिनकी इन दो महीनों में मेहनत करके मैं खुद हैरान हो जाता हूं। जब ये स्टूडेंट इतनी मेहनत करके Selection ले जाते हैं तो आप क्यों नहीं कर सकते? आप भी कर सकते हैं, मगर इन दो महीने में आपको सब कुछ भुलाकर स्टडी ही आपका मकसद रखना होगा। तो दोस्तों, वीडियो के अंत में सिर्फ एक छोटी सी बात यही कहना चाहूँगा कि लास्ट के दो महीने March और April आपका Selection डिसाइड करते हैं। इसमें थोड़ा सा तेज दौड़ेंगे, मंजिल पार कर जाओगे। अगर थोड़ा धीरे धीरे दौड़ेंगे और रुक रुक के सोच सोच के दौड़ोगे तो मंजिल के पास आकर मंजिल से एक कदम ही दूर रह जाओगे। फिर आपको एहसास होगा कि काश मैं थोड़ा और जोर लगा देता। तो दोस्तों, आइए करते हैं मेहनत और प्राप्त करते हैं अपनी मंजिल को। बेस्ट ऑफ लक एंड जय हिंद।